भिंडी की सूखी मसाला सब्ज़ी जिसको आप अकेले ही सारा चट कर जाएंगे। तो Welcome है आपका Samad's Kitchen में। मैंने यहाँ पर कोई पाव किलो भिंडी ली है और उसको धो करके सुखा लिया है। तो ये सॉफ्ट मुलायम वाली भिंडी है, सभी भिंडी सूख गई हैं, पानी मैंने अच्छी तरह सुखा लिया है और इसका जो अगला और पिछला पार्ट है उसको निकाल करके काट देंगे और जो भिंडी बहुत छोटी है उसको बड़े पीस में ही रहने देंगे और बीच से इसके दो टुकड़े कर देंगे क्योंकि हमें इनको बहुत छोटे पीसेस में नहीं काटना है और बड़े-बड़े टुकड़े ही लेना है। तो करीब डेढ़ इंच के बराबर का मैंने एक टुकड़ा लिया होगा, इस तरह से काट लिया है। तो सभी भिंडी कट गई हैं और इसके लिए लिया है मैंने एक भारी तले का पैन जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, आप भी लीजिएगा। और इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल गर्म होने के लिए। तेल को पूरे पैन पर अच्छी तरह से फैला देंगे और तेल यहाँ पर गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे कुछ मेथी दाने और थोड़ा सा दानों को फ्राई होने देंगे और इसके बाद इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग। बस हल्का सा फ्राई करेंगे, खुशबू आने पर हम भिंडियों को डाल देंगे। तो हैवी बॉटम पैन इसलिए लिया है क्योंकि ये भिंडी बहुत ही सिंपल है और इसमें जितनी भी cooking होगी वो स्लो आंच पे यानी कि धीमी आंच पर होना है। और भिंडी डालते ही हम इसको थोड़ी देर फ्राई करेंगे तेज़ आंच पर और इसके बाद आंच धीमी करके इसको ऐसे फैला देंगे पूरे बॉटम यानी कि पूरे पैन पर, ताकि ये भिंडी और धीमी आंच पर इसको पकाएंगे करीब 10 मिनट तक, ताकि भिंडी कुरकुरी सी हो जाए। और जब 10 मिनट हो जाएगा इसको पलट देंगे और देखिए हल्का रंग चेंज हुआ है, इसीलिए हमने हैवी बॉटम लिया है ताकि हमारी भिंडी जले नहीं। अगर पतला पैन का आ, मतलब बॉटम का आपका पैन होगा तो भिंडी जल सकती है। अब दूसरे साइड से भी इसी तरह से इसको पकाएंगे करीब पाँच मिनट तक और। तो ये भिंडी बनाने के लिए आपको इसके साथ खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है, आप दूसरी चीज़ें भी साथ में बना सकते हैं। बस आंच धीमी रखिए और हैवी बॉटम का पैन लीजिए। तो अब दूसरी साइड भी भिंडी सिक गई है। डाल दी मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर और लाल मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से। नमक नमक इसमें बहुत ध्यान से डालेंगे क्योंकि इसमें और सब्जियां हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। तो एक चौथाई चम्मच मैंने नमक डाला है और साथ में डाला है ज़ीरा एक चौथाई चम्मच और अमचूर पाउडर। सभी मसालों को मिला देंगे। अब इनको हम भूनेंगे ताकि हल्दी का कच्चापन निकल जाए और मसालों का। तो करीब मीडियम फ्लेम पर इसको दो मिनट तक भूनेंगे और बस मेन काम इसका भिंडी का भूनना ही है और इसका क्रिस्पी होना है। बस अच्छी तरह से मसालों के भुन जाने के बाद फिर हम आंच को धीमा करेंगे और उसी तरह से पूरे पैन पर इसको फैला देंगे और तीन चार मिनट तक और सिकने देंगे। तो इस तरह से ये भिंडी देखने में बहुत सिंपल लग रही है पर टेस्ट में बहुत लाजवाब होती है।
इस भिंडी की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें लहसुन, प्याज, अदरक आपको कोई मसाले नहीं तैयार करने, सिर्फ रेडीमेड मसाले से आप बहुत ही टेस्टी और kurkuri bhindi बना सकते हैं। तो यहाँ पर तीन मिनट हो गए सिकते हुए और मैंने भिंडी को गर्मा गर्म प्लेट पर सर्व कर दिया है। रोटी पूरी पराठे के साथ या फिर लंच बॉक्स में के लिए बनाइए, बहुत ही मस्त लगती है। तो ये थी आज की hassle free recipe. I hope कि आपको recipe पसंद आई होगी। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you so much.